श्री शिवार नमस्तुर्य। जैसे सूर्य नरेण भगवान को इस्टिल के लोटे से या चांदी के लोटे से या पीतल के लोटे से या पिलाश्टिक के लोटे से या काच के बरतन से जल चड़ाने से आयू छिन होती है। क्या समाफ्त होती है आयू और सूरी नरण बगवन को अगर कामवे के लोटे से जल दिया जाता है तो आयू की वर्द्धी होती है और दिन भर में अगर कोई काम अटकने वाला है तो वो काम का रस्ता खुल जाता है और शरीर की बिमारी समाफ्त हो जाता है शरीर की विमारी समत हो जाए अब एक बात साउधानी से सुनिया जाए सायद श्यू महापुरान के माध्यम से अभी तक ये बात सामने नहीं आई पर श्यू पंचायत कथा में आ रही है जितने आस्था चैनल पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और जितने इस चतिस गड़ की पावन धरा पर वेट पर सुन रहे हो बहुत साउधानी से सुनना एक प्रिश्न हमारे भीतर खड़ा होता है जब हम सूरे नरहेन भगवान को अर्ग देते हैं जल चड़ाते हैं तो वह जल परत्वी पर जब गिरता है तो उसके छीटे हमारे शरीर पर लगते हैं क्या वो ठीक है? क्या वो स्रिष्ट है तो श्यू महापुरान की कथा करती है जब हम सूरी को अर्ग देते हैं सूरी को जल चड़ाते हैं वो पानी जब परत्वी पर गिरता है उसके छीटे हमारे शरीर पर लगते हैं तो वो स्रिष्टता का भाव निर्मित करते हैं वो गलत नहीं हो सकता कारण अब वो भी समझ लीजिए अब सूरी नरेन भगवानों को आप जल चड़ा रहे हो तो छीटे नहीं लगे उसके लिए क्या श्टूल पे चड़के चड़ा होगे कि कुर्सी पे चड़के चड़ा होगे आरे बोलो तो सरी अब कई लोगों के दिमाग में ये बात भरा गई कि हम भगवान को जल चड़ाते हैं वो हमारे सरीर में चीटे लगते हैं जमीन पे से पानी गिरता है वो हमारे सरीर को चीटे लगते हैं भगवान को अच्छा नहीं लगता होगा कौन ने कहा फिले तुसको पकड़के लड़के क्योंकि मेरे राम जी महाराज मेरे भगवान कृष्ण बड़े बड़े संत साधु सन्यासी तपस्वी साधा कुपासक जितने भी हुए जिन्होंने सूरी की अराधना करी इन्होंने टेविल पे चड़कर या कुरसी पे चड़कर जल नहीं चड़ाया इन्होंने परत्वी पर खड़े होकर ही क्योंकि परत्वी तत्व के देव है शिव जब हम मरत्यू लोग पर खड़े होकर परत्वी पर खड़े होकर भगवान शंकर भाग परत्वी तत्व को धानन करकर जल को हाथ में लेकर जब समर्पित करते हैं और जो जल नीचे गिरता है वो शरीर पर अगर लगता है तो हमको उसका अश्यरवाद ही प्राप्त होता है दोश नहीं लगता पर लोगों ने इसको विपरित कर दिया कि कौन ने विपरित करा कई लोगों ने इसको विपरित कर दिया कौन ने विपरित करा तो जो दूसरे धर्म के लोग होते हैं जिनको हिंदू धर्म से नफरत होती है और जो हिंदू धर्म की पूजन सेवा अर्चना को समाप्त करना चाते हैं वो धीरे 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 कहने लगे कि सूरी को जल चड़ाओगे तो सरीर में लगेगा सरीर में लगेगा तो दोष लगेगा इसको कह कहकर घर घर में सूरी को जल चड़ाना लोगों ने बंद कर दिया कि आप जल चड़ाएंगे तो दोश लगेगा, शरीर पे छीटा लगेगा, शरीर पो ऐसा लगेगा, यह यह दोश नहीं है, कितनी सुंदर वात है महाराज, सूरे नरहेन भगवान को जब जल चड़ाया जाता है, हाथ सिर से आट इंच की दूरी पर होना चाहिए, जम के बोल अपना हाथ होना चाहिए, मस्तक सिस सूरी को जल चड़ाते समया, और ना चांदी का, ना इश्टिल का, ना लोहे का, ना प्लाश्टिक का, ना कांच का, ना सोने का, कोई बरतन, ना कांसे का, ना अलमोनियम का, ना पीतल का, केवल एक पात्र होना चाहिए, बो है तामबे का, का ऐका पात्र होना चाहिए, तामबे का पात्र, और सूरी नरेन भगवान को जब आठ इंच उपर, तुम्हारा हस्त है, और जब हम सूरी को जल चड़ा रहे हैं, कैसे जल चड़ाना है, वो भी समझ जिसके चेश्ट में कैंसर आ गया हो लेफ्ट में राइट में कहीं पर कैंसर आ गया हो या कोई गठान आ गई हो तो महाराज आप जल चड़ाते समय उस जल की धार को सूरी भगवान को जब चड़ा रहे हो तो धार आपकी गठान की और जाना चाहिए जिससे सूरी की किरन उस जल में से आपकी उस इस्थान पर पड़े उस जगहां पर पड़े जहां पर गठान है महराज आप लगातार जल तो चड़ाना चालू करो अच्छे अच्छे डाक्टर फेल हो जाएंगे और कह देंगे गठान ठी हो आपका लिवर और किड़नी गरवड़ कर रहा है आप प्रती दिन आपका स्वास्त्र गरवड़ रहता है आप प्रती दिन ये ये जोतिशास्त्र के अंतरगत रतन शास्त्र के अंतरगत ये रतन शास्त्र जोतिशास्त्र रंग शास्त्र जो हमारे यहां है इस कलर को शरीर पर लगता है और शरीर पर लगता है तो हमारा शरीर दीरे-दीरे हमारी जो इंद्रियाँ है वो सही होने लगती है, काम सही होने लगती है, और सूरी नरायन भगवान का दर्शन साधरन नहीं, जो जल तुम चड़ा रहे हो, वो जल की जो धार आ रही है, उसमें सूरी का दर्शन होना चाहिए, तो कैंसर की विमारी कभी नहीं हो सकते। लीवर, किडनी, हाट, आपके हाट में अगर तकलीफ है, डाक्टर ने कह दिया कि इसमें नस्चोक है, आपको कहीं न कहीं छला ढलेगा, आपको कह दिया, इसमें कुछ न कुछ प्रावलम आ रही है, आप सूरी को अर्ग देना चालू कर दो, सूरी को जल चड़ाना चालू कर दीजिए आप सूरी को जल चड़ाओ वो जल की जो तरंग आ रही है वो जल जो निकल कर जा रहा है उसकी जो किरणा के हिर्दय पर आपकी छाती पर पढ़ रही है नाडियों में पढ़ रही है उसका बल देखो तो सरी एक महिना लगातार चड़ाओ तो पंद्रा दिन दीज दिन करकर तो देखो क्यों राम जी महराच जल चड़ाते थे क्यों भगवान कृष्ण जल चड़ाते थे सूरी को क्यों दश्रत जी महराच जल चड़ाते थे क्यों कश्चप रिशी जल चड़ाते थे सूरी को सारे 33 स्कोटी देवता सारे रिशी वर साध सब भगवान सूरी को अरग दिया करते थे क्यों देते किसलिए सूर नरेन भगवान को जल चड़ा थे समय आपके पंजों की एड़ी उची नहीं होना चाहिए ध्यान दीजेगा आपका पंजा पाउं का पूरा की पूरा जमा होना चाहिए भोमी पर हाथ कितने इंच उपर हाथ इंच उपर होना चाहिए जल जो गिरे सूरी की किरन सूरी का दर्शन उस जल की रोशनी में करना चाहिए क्या होगा उससे जिस बच्चे को आँख में चश्मा लगा हो मोटे से मोटा चश्मा लगा हो छूट नहीं रहा हो तो थोड़े दिन उसको सूरी का अर्ग चड़वाना चालू कर दो जल में से सूरी का दर्शन कराना चालू कर दो सूरी का दर्शन चल जल जल दो महिना धाई महिना बहुत है आग की रोशनी बढ़ जाएगी चस्मा हड़ जाएगी आप करकर देखिए अब एक प्रिश्ण और खड़ा होता सूरी को अर्ग देने गरजी ऌंच देव पंचायत में सूरी नरेण भगवान शंकर की पंचायत में हैं सूरी नरेण को हम फिलेट में रहते हैं हम फिलेटके अंदर देर्जी तो हम फ्लेट में रहते हैं रहाँ अगर छज्चा नहीं है हमारे यहाँ जगा नहीं है तो हम सूरी को अर्ग कैसे दें तो महाराज खिड़्की तो होगी अगर घर में फ्लेट में पानी ढूलेगा और आप लोग नहीं समेठ सकते तो इक बालती रख़ूँ एक पात्र रख लग पर सूरी नरायन भगवान को अरग दे कर रोशनी शरीर पर पढ़ना चाहिए जिन्दगी में कभी कोई बड़ी बिमारी नहीं आसा कितने लोग देते हैं सूरी को अरग जरहाथ उठाओ बहुत बढ़िया बहुत जोड़ा पुरुष लोग भी देते हैं न चाहिए बच्चे से बच्चा बच्चों के हाथ में भी एक लोटा पानी पकड़ाओ जोटे बच्चे होना उन को तांनी दो जा बाहर खड़व जा एक लोटा पानी चड़ाओ कि आहाथ पहले दिन आप सवयम बच्चे के साथ बहर खड़ी ओट लेपकरा लिए अ गर के बाहर खड़ी ओच्ट पे खड़ी ओ रियो और बच्चे से लो चड़ा बेटा देखो ऐसा हाथ आटीन चूपर करिए तांबे का लोटा लेकर पानी धीरे धीरे डोलना है जैसे वह स्लो मोशन के सीन नहीं होते हैं नाटक में यह अग्दम धीरे दी बस नहीं तो मालूम पढ़े छोड़ा छोड़ी एक साथ उंडेल के नहीं जल चड़ एक बात और कहना चाहूंगा अगर आप लोग स्विकार करेंगे तो अगर कहीं आपको लगता हो कि बच्चा पढ़ने में कमजोर है विद्या में कमजोर है रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा पढ़ने में कमजोर है वो पढ़े अपनी जगा पढ़े वो कारे करे अपनी बच्चो को कहे दो कि कुछ समय के लिए सूरे को अरग देना चालू कर सूरे की कि रंड जहां पर ब्रहमन या हिंदू-धर्म कावेक्टी मस्तख पर तिलक लगाता है भुकूटियों के बीच में सूरे की किरण इस भुकूटी के बीच पढ़ना चाहिए पर तो पानी कम से कम ना ना करते हूं इस लो मोशन में धीरे धीरे गिरना चाहिए एक दम धीरे धीरे तो यहां एक रेखा सूरी की किरन से पड़ती है पतनी चाहिए कि पती की उम्र लम ली रहे तो पतनी को अपने पती से कहना पड़ेगा कि यह लोटा बरा हुआ रखा है आप उठे हो ना चाहिए कि जो किरन इस पानी में से निकल कर इस भुकूटी पर पड़ती है और हुर्दय रेखा से जैके जब नीचे तक जाती है तो यहां से यहां तक हमारी सारी मूल रेखाए रहती हैं और इसके माध्यम से व्यक्ति हाट अटेक की बिमारी से नहीं मरता बीपी और को अगर लोटा भरकर शिव को समर्पित करा जाता है तो घर में तेज लच्छमी प्राप्त होती है सोमवार के दिन भगवान शंकर को अगर जल चड़ाया जाता है तो हमारे घर में शीतलता का अनुभव होता है मंगलवार को अगर शिवजी के मंदर में संकर के मंदर में जाकर एक लोटा पानी चड़ाया जाता है तो हमारे कारे में उन्नती होती है बुद्वार के दिन अगर संकर पर एक लोटा पानी चड़ाया जाता है तो जिन लड़का जिन लड़कियों का विवा नहीं हो रहा जिन बच्चों का विवा नहीं हो रहा उन बच्चों के भी विवा हो जाते हैं माराज गुरुवार के दिन अगर शिवजी के मंदर में पानी चड़ाया जाए जल चड़ाया जाए तो घर में विद्वत्ता का अनुभाव होता है महाराज बच्चे पढ़ने में प्रखर होते हैं महाराज शुक्रवार के दिन अगर शंकर के मंदिर में जल चड़ाया जाए तो नारी का अखंड सोबा क्यों होता है महाराज शनिवार के दिन अगर शिव की अराधना करी जाए शनिवार के दिन अगर शंकर को जल चड़ाया जाए श्री श्रिवार नमस्तो भ्यम।